लेटेस्ट अपडेट्स और ताजा तरीन खबरों के लिए TV1 India live को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिए। आज Supreme Court ने मराठा आरक्षण मामले पर सुनवाई करते हुए इसे अव्यवहारिक बताया और याचिका को रद्द कर दिया। सर्वोच्च अदालत ने कहा कि आरक्षण में बदलाव का अधिकार केंद्र सरकार और पिछड़ा आयोग के अधीन है। जाहिर है Supreme Court के इस फैसले के बाद राज्य सरकार को जोर का झटका लगा है। आज शिवसेना नेताओं ने इस फैसले को लेकर प्रेस कॉन्फ्रेंस की और कहा कि यदि आरक्षण का फैसला केंद्र के अधीन है तो उसे यह जिम्मेदारी जल्द निभानी चाहिए। वहीं बीजेपी नेता देवेंद्र फडणवीस ने इसे उद्धव सरकार की नाकामी करार दिया। उन्होंने कहा कि जिस आरक्षण को बॉम्बे हाई कोर्ट ने मान लिया था उसे Supreme Court ने खारिज कर दिया। इसका मतलब है कि महाविकास आघाड़ी सरकार सही तरीके से अपना पक्ष रखने में नाकाम रही है। देखिए रिपोर्ट।
छत्रपती शिवाजी महाराज की, संभाजी महाराज की, छत्रपती शिवाजी महाराज की। अरे तुमचं आमचं नातं काय? तुमचं आमचं नातं काय? अरे तुमचं आमचं नातं काय? तुमचं आमचं नातं काय? एक मराठा, एक मराठा। कोण म्हणतो देत नाही? अरे घेतल्याशिवाय राहत नाही। कोण म्हणतो देत नाही? घेतल्याशिवाय राहत नाही।
मराठा समाज को आरक्षण देने की मुहिम को आज एक बड़ा झटका तब लगा जब देश की सर्वोच्च अदालत ने इस पर सुनवाई करते हुए राज्य सरकार की याचिका को खारिज कर दिया। Supreme Court ने सुनवाई में साफ कहा कि मराठा आरक्षण देने का अधिकार केंद्र सरकार और ओबीसी आयोग के अधीन है। जाहिर है Supreme Court के इस फैसले के बाद राज्य की महाविकास आघाड़ी सरकार को जोर का झटका लगा है। आज इसे लेकर मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे की ओर से सफाई दी गई। शिवसेना तथा एनसीपी नेताओं ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि यदि यह जिम्मेदारी केंद्र सरकार के हाथ में है तो मोदी सरकार को चाहिए कि मराठा आरक्षण के लिए जल्द से जल्द पहल करे। हालांकि इस पर बीजेपी नेता देवेंद्र फडणवीस ने तीखी टिप्पणी की। पूर्व मुख्यमंत्री ने कहा कि जिस मराठा आरक्षण को बॉम्बे हाई कोर्ट ने मंजूर कर दिया था उसे Supreme Court ने खारिज कर दिया। इसका मतलब है कि महाविकास आघाड़ी सरकार इस मुद्दे को लेकर Supreme Court में अपना सही पक्ष रखने में नाकाम रही है। आइए सुनाते हैं देवेंद्र फडणवीस ने क्या कुछ कहा।
मराठा समाज को जो आरक्षण महाराष्ट्र में कानून के तहत दिया गया था उसको सर्वोच्च न्यायालय ने आज खत्म किया है, स्ट्रक डाउन किया है। हमारे लिए ये बहुत दुखद घटना है। मैं ऐसा मानता हूं कि पिछले समय जब हमने आरक्षण दिया तो ये केस उच्च न्यायालय में गई, हाई कोर्ट ने इस आरक्षण को वैध तय किया। तो कुल मिलाकर इस सारे मामले में जिस प्रकार से राज्य सरकार ने ध्यान देने की आवश्यकता थी उसको राज्य सरकार ने नहीं दिया। जो एक समन्वय राज्य सरकार में और वकीलों में होना चाहिए था वो समन्वय भी हमको नहीं दिखा। कई बार राज्य सरकार के Supreme Court में सीनियर काउंसिल्स को ये बोलना पड़ा कि हमको कोई इंस्ट्रक्शंस ही नहीं मिले, हमारे पास जानकारी ही नहीं है। और कुल मिलाकर आज जो फैसला आया है वो निराशाजनक है। अब हमारी सरकार से मांग है कि सरकार ने तुरंत इसके ऊपर सीनियर काउंसिल्स का पैनल तैयार करके और इसमें हम क्या रास्ता निकाल सकते हैं उसका एक पेपर तैयार करना चाहिए।
आज इस फैसले को लेकर Navi Mumbai में मराठा क्रांति मोर्चा और मनसे के कार्यकर्ताओं ने आंदोलन किया। वासी टोल नाका के पास मुंबई पुणे एक्सप्रेसवे को रोकते हुए उन्होंने Supreme Court के फैसले का निषेध किया। साथ ही राज्य की उद्धव सरकार की भूमिका पर भी नाराजगी जताते हुए प्रदर्शन किया। इस दौरान बड़े पैमाने पर पुलिस बंदोबस्त लगाया गया था, जहां पुलिस ने यहां प्रदर्शन कर रहे मराठा क्रांति मोर्चा के दर्जनों कार्यकर्ताओं को हिरासत में ले लिया।
सुप्रीम कोर्टामध्ये आज मराठा क्रांती मोर्चाच्या विरोधात निकाल लागलेला आहे आणि निश्चितच आम्ही या ठिकाणी कोर्टाचा आदर करतो, परंतु आम्हाला राज्य सरकार असेल, केंद्र सरकार असेल किंवा या ठिकाणी सुप्रीम कोर्टामध्ये मराठ्यांची बाजू मांडण्याचा जो कार्य केलेला आहे हे निश्चितप्रमाणे कोर्टाची दिशाभूल करण्याचं केलेलं आहे. आणि आज संपूर्ण मराठा समाजाला राज्य सरकारच्या विरोधात उभं राहण्याची ही वेळ आलेली आहे आणि म्हणूनच आज आम्ही वाशी टोल नाक्यावर मोठ्या प्रमाणात जमून मोठ्या संख्येने कोविड असला तरी रस्ता रोको हा करत आहोत.
Bureau report, TV1 India.